इस बात की अपनी गारंटी है, बिल्गुल फीट हो जागा, इंफेक्शन खतम हो जागा, अट्डटे की हड्रेंट परसेंड, आपको बस दो ही चीज लेनी है, यह सबसे बड़ी समस्य है, बहुत सी ठीके भी दरवा दरवा आगे, सपाई करवा करवा आगे, डॉक्टर से ब इसरी भी बोलता है, कि इसमें धागा निकलता है, ऐसा मोटे मोटे वाली होती है, दोने चीज को आप घड़े में गेर दो, और बीस गिलास पानी गेर दो, एक गिलास सुबा और एक श्याम, पशु की चार्ट में डालता रो, हट्रेंट परसेंट पशु डटेगा, रुके है, बिल्कुल फिट हो जागा, इनफेक्शन खतम हो जागा, अड़ेटेगी हड्रेंट परसेंट, आपको बस दो ही चीज लेनी है, आदीगलो तो फटकड़ी लेनी है, आदीगलो दागे वाली मिश्री लेनी है, एक घड़ा लेना है, घड़ा होता है, मिट्टी का परतन ह मत्का लेना है उसमें 20 गिलास पानी गेर दो अच्छा बीस गिलास पानी गेरने के बाद में और आपको एक गिलास सुबा और एक स्याम पसु की चार्ट में डालते रो तो पसु फिरेगा नहीं इन्फेक्शन दूर हो जागी सपाई दूर हो जागी अर दस दिन में आपका प आई हो तो बात के अपनी कम बताए कि को देना कब है करोस करवाने से ना करोस करवाने देना तो इसके लिए इस कारणू हम है सब्सक्राइब भूध का ससक्राइब तो अब आपकी अपने फार्मूला ये जड़ी बुट्ती है किसी गाएंवेंस बोलती ना हो रुकती ना हो ड़ती ना हो गाएंवेंस चटप चारा कंखती हो कंपानी पिती हो अपना लंबर है को यह अपने से संपर कर सकते हैं आपके आँखों के सामने फीश के तैयार करके देते हैं अठाण में तेरा पंद्रा बीस नब्बे और जो भी फोर्मूला बताया है वो क्या करना है कि जैसे मालों की पशू हीट में आने वाला होता है तो दस दिन पहले से ही दस से बारा दिन पहले सुरू कर दो इसको और उसके बाद में जैसे पशू हीट में आएगा 100% आपका अठाण में तेरा पंद्रा बीस नब्बे ठीक हो है साब ये जवान जेकी साब